Hello guys, welcome to our YouTube channel Traidev. This is Upasana Singh और हम अपने Java tutorial की प्लेलिस्ट में operators का चैप्टर पढ़ रहे थे, जिसमें हमने अपने तीन operators कवर कर लिए थे, अर्थमेटिक, असाइनमेंट, रिलेशनल। और इस चैप्टर में हम पढ़ने वाले हैं Logical Operators के बारे में। तो चलिए देखते हैं प्रैक्टिकली हम इनका कैसे यूज़ करते हैं। ओके गाइस, तो Logical Operator को समझने के लिए हम एक पहले क्लास क्रिएट कर लेते हैं इसके लिए भी। तो हमारे पास जो Logical Operators available हैं Java में वो हैं कुछ ये तीन operators, logical and, logical or and logical not. तो पहले हम लॉजिकल AND का यूज़ समझते हैं। लॉजिकल AND का यूज़ हम लोग तब करते हैं जब हमारे पास कोई दो कंडीशंस होती हैं और हम चाहते हैं वो दोनों ही कंडीशन सेटिस्फाई हों। तो अगर दोनों ही कंडीशन सेटिस्फाई होते हैं तो वो true होता है, AND अगर दोनों ही कंडीशन में से कोई एक कंडीशन false हो जाती है तो वो all over total total false हो जाता है। सो आई थिंक आप समझ गए होंगे कि लॉजिकल AND का यूज़ हम लोग कैसे करते हैं। तो चलिए अब इसे एक एग्जाम्पल के तौर पे भी समझते हैं। So as you can see, मैंने यहाँ पे एक छोटा सा प्रोग्राम लिखा है जहाँ पे मैंने तीन वेरिएबल्स क्रिएट किए हैं, ए, बी और सी। तीनों में एक एक वैल्यू एलोकेट करी है और फिर यहाँ पे मैंने एक इफ़ का कंडीशन लगाया है कि क्या ए बी से भी बड़ा है, क्या ए सी से भी बड़ा है। अगर बड़ा है तो हमारे पास ये प्रिंट होना जाना चाहिए कि A is greater than both B and C, और अगर नहीं है तो ये एल्स में आ जाएगा और ये प्रिंट हो जाएगा कि A is not greater than both both B and C. तो अगर हम इसे रन करते हैं, सो आप देख सकते हो ए की वैल्यू हमारी 41 है, तो ए दोनों से ही स्मॉल है, बी और सी दोनों से ही। तो यहाँ पे A is not greater than both B and C ये प्रिंट हो गया है। अब थोड़ा सा इस हमारी कंडीशंस जो इफ़ के अंदर लगी इसे मॉडिफाई करके चेक करते हैं।
सो, मैंने यहाँ पे इसे मॉडिफाई किया। यहाँ पे मैंने यहाँ पे ये कंडीशन लगा दी है कि अब क्या ए छोटा है बी से, क्या ए छोटा है सी से भी। तो हाँ, तो क्योंकि यहाँ पे ए छोटा है बी से भी, मतलब ए और बी को जब हम कंपेयर कर रहे हैं वहाँ पे बी बड़ा है ए से, और जब ए और सी को कंपेयर कर रहे हैं तो वहाँ पे सी बड़ा है ए से। इसीलिए यहाँ पे ये इफ़ के केस का स्टेटमेंट हमारा प्रिंट हो गया कि A is not greater than both B and C. So I hope आपको यहाँ पे AND operator का यूज़ समझ में आ गया होगा। अब हम लॉजिकल और का यूज़ समझते हैं। ओके गाइस, मैंने यहाँ पे और ऑपरेटर का यूज़ किया है। यहाँ पे अगर दोनों कंडीशंस में कोई एक कंडीशन भी ट्रू होती है तो यहाँ पे ये इफ़ वाला कोड रन होता है। मतलब अगर दोनों में से कोई भी एक कंडीशन ट्रू हुई तो ये टोटल ट्रू रिजल्ट प्रोड्यूस करता है। जब आपको दोनों कंडीशन चेक करानी हो कि दोनों कंडीशंस का ट्रू होना ज़रूरी है तो आप AND का यूज़ करते हैं, और जब चाहते हैं कि दोनों में से कोई एक भी ट्रू हो तो यहाँ पे हम और का यूज़ करते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पे कंडीशन लगाई है क्या ए छोटा है बी से, तो ए की वैल्यू 41 है, बी की वैल्यू 45 है, तो हाँ ए छोटा है बी से। दूसरी कंडीशन लगाई है क्या ए बड़ा है सी से, ए की वैल्यू 41 है, सी की वैल्यू 50 है, बट ए तो छोटा है, ए बड़ा नहीं है, तो ये कंडीशन फॉल्स हो गई, बट हमारी ये वाली कंडीशन ट्रू हो गई। स्टिल इसने ये वाला स्टेटमेंट प्रिंट किया है, ये वाला प्रिंट नहीं किया है, जिससे आपको समझ में आता है कि अगर एक भी कंडीशन ट्रू हुई तो यहाँ पे ये हमारे इफ़ के अंदर आने वाले स्टेटमेंट पे कंट्रोल आ जाएगा और उसे ही रन करेगा। सो आई होप आपको AND और और दोनों में ही डिफरेंस समझ में आ गया होगा। अब हम लॉजिकल नॉट समझते हैं। ओके गाइस, तो मैंने यहाँ पे लॉजिकल नॉट के लिए एक प्रोग्राम लिखा है जहाँ पे मैंने ये कंडीशन लगाई है क्या ए छोटा है बी से, बट बाहर इसके नॉट का साइन लगा दिया। इसका मतलब ये स्टेटमेंट जो कि हमने इस पैरामीटर के अंदर लिखा है अगर ये ट्रू भी रिटर्न कर रहा है तो बाहर ये इसको फॉल्स कर देगा। तो टोटल ये ये चेक करता है कि टोटल ये कंप्लीट स्टेटमेंट स्टेटमेंट फॉल्स हो जाएगा तो इसके अंदर आएगा, नहीं तो ये एल्स में चला जाएगा। सो आई होप आपको ये समझ में आया होगा हमारे तीनों ही ऑपरेटर लॉजिकल एंड और और नॉट. कोई भी डाउट्स हो तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं और किसी भी तरह के माइनर या मेजर डाउट्स के लिए आपको टेलीग्राम चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइडेड है, आप उसको लिंक पे क्लिक करके हम हमारे चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं। और वीडियो टाइटल के बगल में ही ज्वाइन बटन है जिस पे क्लिक करके आप हमारी ज्वाइन कम्युनिटी को भी ज्वाइन कर सकते हैं हम किसी भी तरह के पर्सनल इंट्रैक्शन के लिए, जहाँ पे आपके सभी डाउट्स को हम पर्सनली हैंडल करेंगे। सो आई होप आपको आज का वीडियो समझ में आया हो। प्लीज़ वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा। And thank you for watching.